स्वागत है दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल में और आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स हम बताने वाले हैं किस तरह से दो फुट बाय दो फुट या डेढ़ फुट बाय डेढ़ फुट का जो मार्बल होता है, कट पीस मार्बल, तो उसका कटिंग करने के लिए जो फर्मा बनाया जाता है, किस तरह से उसका फर्मा बनाया जाता है, इस वीडियो में हम पूरा ए टू जेड प्रोसेस बताएंगे आपको। तो मेरा नाम है अशरफ और आप देख रहे हैं Raunak star marble YouTube channel. तो चलिए रौनक स्टार बढ़ाएं अपनी घर की रौनक। तो फ्रेंड फर्मा बनाने का प्रोसेस आप लोग समझ लीजिए किस तरह से फर्मा बनाया जाता है। तो ये जो पत्थर हम लगा रहे हैं ये मार्बल का साइज़ है दो बाय ढाई, तो दो फुट इसका चौड़ाई है और ढाई फुट इसका लंबाई है पत्थर का। और ये पत्थर जो लगा रहे हैं हम पूरा जिस तरह से फ्लोरिंग में फिटिंग करते हैं उसी तरह से फिटिंग कर देंगे। और जब पूरा काम मेरा साइड का कंप्लीट होने के बाद या मार्बल कटने के बाद फिर इस फर्मा को हम निकाल देंगे तोड़ के। और ये देखिए इस तरह से आपको पहले फिटिंग करना है इस मार्बल को, नीचे वाले को। सबसे पहले जो नीचे का रहेगा वही फिटिंग होगा। देखिए इस तरह से फ्लोरिंग में जैसे फिटिंग करते हैं उसी तरह से आपको फिटिंग कर देना है। और फिटिंग करने के बाद फिर साइड का जो तीन साइड का मार्बल है वो लगेगा। तो वो बाकी जो लगेगा वो इससे एक थिकनेस ऊंचा रहेगा, नहीं जो मार्बल का थिकनेस होता है आपका हाफ इंची हो सकता है, पाँच सूता हो सकता है या पौन इंची हो सकता है। जो भी आपका मार्बल का नॉर्मल साइज़ रहेगा उस साइज़ के हिसाब से आपको ऊंचा रखना है। तो नॉर्मली जो आता है हाफ इंची या पाँच सूता मार्बल रहता है ज़्यादातर। तो एक मार्बल का थिकनेस हम ऊंचा कर दिए हैं, देख रहे हैं आप, उसी हिसाब से हमने मसाला दिया है। और फ्रेंड एक बात बताना चाहूँगा, अगर आप मेरे वीडियो ये फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को लाइक कीजिएगा, फॉलो कीजिएगा मेरे पेज को। और अगर ये आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो जो है, हेल्पफुल जो जानकारी वीडियो है मार्बल रिलेटेड लाता रहता हूँ मैं। तो फ्रेंड ये जो हमने लगाया ये एक पत्थर ऊंचा रखा है और राइट एंगल में इसको किस तरह से करना है वो भी मैं बताऊंगा, क्योंकि इसको राइट एंगल में करने के लिए एक दो बाई दो टाइल्स का हम इस्तेमाल करेंगे। तो उसको जो है एक मार्बल का थिकनेस ऊंचा रखें और ये देखिए अब जो है उसको लगाने के बाद इसको हम बैठाएंगे। और इसको जो है टाइल्स लगाया, पूरा जो साइड में हमने छः इंच का मार्बल लगाया है उससे जो है पूरा उसमें सटा दिया है और इसको भी पूरा टाइल्स में सटा के फिटिंग करेंगे। ये देखिए, और एक मार्बल का थिकनेस ऊंचा रखेंगे। ये है राइट एंगल करने के लिए, यानी कि बटाम में करने के लिए ये टाइल्स हम इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये जो हमने लगाया है ये अराउंड अराउंड बारह इंची है और ये बारह इंची चौड़ाई है और ढाई फुट इसका जो है लंबाई है। और इसको लगाने से हम चौड़ा इसको इसलिए लगा रहे हैं कि इसमें हम गोटी फंसाएंगे और जो गोटी लगाएंगे चैनल को रखने के लिए तो उसमें जो है ये बारह इंची होने से मशीन अगर थोड़ा आगे बढ़ेगा कटिंग होने के लिए तो हमें थोड़ा जगह मिल जाएगा।
मशीन को आगे तक ले जाने के लिए। तो ये देखिए, इस तरह से फिर इसको हम पूरे अच्छे से पैक कर देंगे ताकि ये फर्मा इधर उधर घिसके ना। तो इस तरह से आपको फिटिंग करना है फर्मा को क्रिएट करने के लिए। और ये किस तरह का डिज़ाइन में काम आता है, ज़्यादातर आपको इस तरह का जो डिज़ाइन बनाते हैं, जैसा कि आप ये मेरा वीडियो देखे होंगे, अगर नहीं देखे हैं तो आप लोग देख लीजिएगा, एंड स्क्रीन में लगा दूंगा और वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक दे दूंगा। तो इस तरह अब जैसे दो बाई दो का या डेढ़ बाई डेढ़ का आप मार्बल यूज करते हैं तो उस तरह का माल भी आप इसमें कटिंग करके आप लगा सकते हैं। और ये देखिए, इसको भी एक मार्बल का थिकनेस फर्स्ट वाले से ऊंचा रखेंगे। और इसको एक मार्बल का थिकनेस ऊंचा रखने के लिए हम एक मार्बल रख दिए हैं फर्मा के ऊपर। ये देखिए, अब उसी के लेवल में हम इसको फिटिंग कर देंगे, ये एक थिकनेस मार्बल ऊंचा हो जाएगा। और इसमें आप समझिए किस तरह से गोटी को लगाना है। तो गोटी लगाने के लिए देखिए, पहले जो है हमने स्केल रखा और अच्छे से इसको पूरा एक्यूरेट नाप दोनों साइड करेंगे। ये देखिए, पूरा एक्यूरेट नाप करके आपको गोटी को पेस्टिंग करना है। अब एग्जाम्पल के तौर पे पकड़ लीजिए, आपको पंद्रह इंची का कटिंग करना है तो उसमें आपको साढ़े दस इंची पे गोटी को पेस्टिंग करना है। साढ़े दस इंची नापी करके पेस्टिंग करना है, क्योंकि आपको उसमें पंद्रह इंची माल है तो साढ़े दस पे कीजिएगा और चार इंची प्लेट है, हाफ इंची आपका बचा तो हाफ इंची जो है वो कटिंग होगा। यानी कि मान लीजिए अगर चारों साइड चटका हुआ माल है तो दो सूता करके आप चारों धार कटिंग कर सकते हैं। अगर फ्रेश धार है दो ठो तो जो फ्रेश धार है उसको छोड़ दीजिए, बाकी दो को हाफ हाफ इंची काट के आप साइज में ले आइए। तो जिस जिस हिसाब से आपको मार्बल मिलेगा उस हिसाब से दो धार, तीन धार या चार धार जो भी आपको काटना है आप इसमें काट सकते हैं। और जो भी साइज़ का आपका मार्बल है उस हिसाब से आपको इसमें गोटी चिपकाना है। अराउंड समझ लीजिए आप चौबीस इंची का माल है तो उसके लिए आपको साढ़े उन्नीस इंची पे इसको फिटिंग करना है, ताकि हाफ इंची कटिंग होगा और चार इंची प्लेट पकड़ लीजिए। उसी हिसाब से आपको इस फर्मा को क्रिएट करना है। और ये सभी गोटी में हम वाइट सीमेंट लगा दे रहे हैं। वाइट सीमेंट इसलिए लगा रहे हैं कि आठ से दस घंटा लग जाता है एरोलाइट को पकड़ बनाने में, यानी कि सूखने में। तो वाइट सीमेंट जो है इसको थोड़ा पकड़ के रहेगा, गोटी को इधर उधर हिलने नहीं देगा। और किस तरह से इसका कटिंग करना है वो प्रोसेस आप लोग समझ लीजिए।
तो ये देखिए इस तरह से कटिंग करना है। ये देखिए इस तरह से फर्मा में लगाइए और ये साइज जो है कटिंग हो रहा है ये डेढ़ फुट बाई दो फुट का है। देखिए एक हमने टाइल्स का थिकनेस का दो सूता गोटी दी है दोनों साइड।
और गोटी देने के बाद इस तरह से स्केल रखेंगे। तो गोटी देने से क्या बेनिफिट है कि हमारा जो कटिंग होगा वो दो सूता बड़ा रहेगा, यानी हाफ़ इंची से दो सूता बड़ा रहे, डेढ़ फुट से दो सूता बड़ा रहेगा, फिर उस साइड से दो सूता कटेगा, यानी कि टोटल हम हाफ हाफ इंची दोनों साइड से कटिंग करेंगे। क्योंकि पत्थर चटका हुआ रहने से अगर दो ही सूता सिर्फ कटिंग कीजिएगा तो डिस्टर्ब होगा। अगर कोई पत्थर सही मिलता है तो आप दो धार भी कटिंग कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से एक धार कटिंग होगी। अब इसको इस तरह से लगाना है। ये देखिए आपको पीछे अच्छे से देख लेना है सटा हुआ है कि नहीं बराबर, क्योंकि कम बेसी होने से अगर माल क्रॉस रहा तो कटिंग सही नहीं होगा। आप देख लीजिए किस तरह से कटिंग करना है। तो ये 24 इंची कटिंग हुआ, तो 24 इंची में हाफ इंची ये कम है, क्योंकि 24 इंची का हमारा पत्थर है तो हाफ इंची हम कटिंग कर रहे हैं। तो ये देखिए इस तरह से कटिंग करेंगे। तो फर्स्ट बार में आपको कटिंग करना है, अगर चारों धार कटिंग कर रहे तो फर्स्ट बार में गोटी लगा कटिंग करना है दो सूता, यानी एक टाइल्स का थिकनेस के बराबर, और सेकंड में बगैर गोटी का। ये देखिए ये कटिंग होगी। अब फिर इसको इस तरह से घुरा के कटिंग करना है। ये चारों धार कटिंग करके हम आपको दिखा रहे हैं किस तरह से आपको कटिंग करना है। ये देखिए तो अब लास्ट में जो कटिंग हो रहा गोटी निकाल दिया गया और इस तरह से इसको कटिंग हो गया। तो इसी तरह से इसका कटिंग करना है फर्मा में।
वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो अपने चैनल पर लाता रहता हूं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।